सभी anganwadi बहनों को मेरा नमस्कार। जैसा कि आप लोग हमारे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे कुछ मैसेज दिखा रहे हैं, दो मैसेज दिखा रहे हैं। माई notification का जो ऑप्शन है इसमें दो मैसेज दिखा रहे हैं। ये दो मैसेज क्या है और इसको हम लोग कैसे समझेंगे कि किस गलती के कारण यहाँ पे ये जो कैटेगरी अपडेट वाला जो ऑप्शन है इसमें मैसेज दिखा रहा है। तो आज इसी के बारे में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके भी poshan tracker ऐप में इस प्रकार के मैसेज दिखाई दे तो आपको क्या करना है, कैसे इसको ठीक करना है, इसके बारे में हम आपको समझाने वाले हैं। तो वीडियो को आपको बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देख लेना है। और आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करके आपको सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे पहले बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पे आपको एक notification बेल का आइकन दिखा रहा होगा, जिसमें कि किस गलती के कारण यहाँ पे ये notification दिखा रहा है इसके बारे में हम समझने वाले हैं। तो वीडियो को पूरी ध्यान से आपको एंड तक देख लेना है, जिससे कि अगर आपके भी poshan tracker ऐप में इस प्रकार के मैसेज दिखाई दे तो आप आसानी से पहचान कर सकते हैं कि क्या हमने गलती की है जिसके कारण ये मैसेज दिखा रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमको यहाँ पे बेनिफिशरी वाली कैटेगरी ओपन कर लेनी है। ओपन करने के बाद और यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे एक कैटेगरी है जो गर्भवती महिला की है, जिसमें हम लोग गर्भवती महिला से धात्री महिला में ट्रांसफ़र करते हैं किसी भी लाभार्थी को। उसके लिए हमें यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना होता है और यहाँ पे जो माइग्रेट टू लैक्टेटिंग वाला जो ऑप्शन है कि यहाँ से ट्रांसफ़र करके हम लोग धात्री महिला में जिस भी लाभार्थी को भेजते हैं तो यहीं पे आपको गलती होती है और इस गलती को आपको नहीं करना है। जैसे कि माइग्रेट टू लैक्टेटिंग मदर में जब भी हम लोग क्लिक करके जिस भी लाभार्थी को हम लोग धात्री महिला में भेजते हैं तो उस टाइम आपसे जो जीरो से छः मंथ के बच्चे का जो डाटा मांगा जाता है तो उसको अगर आप लोग उसी टाइम नहीं करते हैं तो वो मैसेज आपको वहाँ पे notification में दिखाई देता है। जैसे कि उसी टाइम आपको क्या करना है, जब भी आप लोग किसी भी लाभार्थी को माइग्रेट करते हैं धात्री महिला में भेजने के लिए, तो उसी टाइम आपको जो भी जीरो से छः माह के बच्चे हैं उनका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन उसी टाइम कर लेना है। जैसे कि बाद में भी कर सकते हैं, लेकिन आपको उसी टाइम कर, कर लेने से जो notification में आपको मैसेज दिखाई देता है वो दिखाई नहीं देगा। जैसे कि यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है कि Manisha Kumari has been moved from pregnant women category to lactating mother category, यानी कि आपने जिस प्रेग्नेंट वुमेन को लैक्टेटिंग मदर में भेजा है, यहाँ पे डेट भी देख सकते हैं। उस टाइम आपने जो बच्चे का डेटा वहाँ पे डालना था वो नहीं डाल पाए हैं, इसके कारण यहाँ पे आपको ये मैसेज दिखाई दे रहा है। तो जितने भी गर्भवती महिला को आप लोग ट्रांसफ़र करेंगे तो उसी टाइम आपको जो जीरो से छः माह के बच्चे हैं उनका यहाँ पे नाम दर्ज कर देने से वहाँ पे वो notification बेल में आपको मैसेज नहीं दिखाई देगा। तो आपको ये गलती नहीं करनी है, आपको उसी टाइम जो बच्चे हैं उसका नाम डाल दीजिएगा तो आसानी रहेगी। अगर आप लोग बाद में भी ऐड करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वहाँ पे वो मैसेज दिखा देता है कि आपने दो जो गर्भवती महिला को ट्रांसफ़र किए हैं उसका आपने जीरो से छः माह के जो बच्चे हैं उसका नाम ऐड नहीं किया है। तो उम्मीद है आप सभी को ये छोटी सी जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करके घंटी के बेल notification जरूर दबा लीजिएगा और हो सके तो इस वीडियो को और भी anganwadi बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।